Next question, question says two identical strings X and Y made of same material have tension Tx and Tz in them. Uh, it and their fundamental frequencies are 550 and 300 hertz respectively. सवाल है T X और T Z का रेशियो क्या होगा ना। सिंपल सवाल है, अगर आपकी स्ट्रिंग जो है ऐसे, uh, फिक्स स्ट्रिंग है एंड ऑल दैट सब वो कहानी हो रही है, तो यहाँ पे हम फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी को लिखते हैं one by two L under root T by mu. So आपका एल और म्यू ये सारी, अ, चीज़ें हम कांस्टेंट यहाँ पे मान सकते हैं बिकॉज आइडेंटिकल स्ट्रिंग है तो म्यू कांस्टेंट होएगा, दोनों का सेम होएगा, लेंथ इनकी सेम है। ऑलराइट, हमें बताना है इसका टी, अ, टी का रेशो। तो यहाँ पे अगर हम करें F one divided by F two, इसका रेशो आ जाएगा T one divided by T two, दोनों तरफ स्क्वायर कर दें तो T one divide by T two आपका इवेंचुअली हो गया F one, divided by F two का स्क्वायर। ना ये एफ वन एफ टू जो है, आ, ये अपने को दे रखे हैं four fifty divided by three hundred. So इसको जो डिवाइड करेंगे स्क्वायर करेंगे, सो इसकी जो वैल्यू आ जाएगी नाइन बाई फोर हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं नाइन बाई फोर जो आएगा अपना, टू पॉइंट टू फाइव, ये आपका रेशो हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस कह सकते हैं कि option number three, would be the correct choice.